दोस्तों, घरेलू उपचार और सुखी जीवन चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं एक बहुत ही खास नुस्खा। ये उन लोगों के लिए है जिनके दांत गुटखा, पान, बीड़ी ये सब करने से बहुत काले और बहुत ही भद्दे हो चुके हैं और आप बहुत सारी दवाएं कर चुके हैं और जिसकी वजह से आपके दांत बिल्कुल साफ नहीं हो रहे हैं और दांतों के रोग बढ़ते जा रहे हैं। दांतों में पायरिया और न जाने क्या क्या बीमारियां आपके दांतों में लग चुकी हैं। मसूड़े दर्द करना, मसूड़े से खून निकलना, इन सारे बीमारियों का एक रामबाण उपाय हम आपके लिए लेकर आए हैं। दोस्तों, ये है तेज पत्ता, यानी इसको बे लीफ भी बोलते हैं इंग्लिश में, और ये आप किसी भी राशन स्टोर से आप इसको ले सकते हैं। तेज पत्ता इसका नाम है। राशन स्टोर से बहुत ही सस्ता और बहुत ही आसानी से मिलने वाला ये स्पाइस है, मसाला है ये, और इसको आप आराम से ले सकते हैं। इसको कूट पीस कर, छान कर बारीक पाउडर बना लें इस तरह से। और इसका दोस्तों करना ये है कि आप इसको तीसरे दिन, रोज नहीं करना है आपको, तीसरे दिन आप थोड़ा सा आधा चम्मच, इसका आधा चम्मच ऐसे हथेली पर रखें और इसको हल्के हाथ से अपने मसूड़ों पर, अपने हाथ, अपने दांतों के ऊपर हल्के हाथ से सुबह इसका मालिश करें। पहले आप जो भी ब्रश या जो भी पेस्ट आप यूज करते हैं, पहले आप अच्छे से उसको कर लें। उसके बाद आप ये लें और इसको हल्के हाथ से दांतों के ऊपर मालिश करें, इसकी मसूड़ों के ऊपर हल्के हाथ से मालिश करें ताकि वो छिल ना जाए मसूड़े। इस तरह से आपको करनी है हल्के हाथ से। और इसको फिर थोड़ी देर के लिए ऐसे ही मुंह में लगा रहने दें, कुल्ला ना करें, ठीक है। इसके बाद थोड़ी देर थोड़ी देर बाद आप करीब 10 या पाँच, दस या बारह मिनट बाद आप कुल्ला करें, अपने दांतों को फिर से साफ कर लें। फिर ब्रश करने की ज़रूरत नहीं है उसके बाद। और थोड़ी देर कुछ खाएं नहीं, कुल्ला करने के बाद कम से कम आधा घंटा रुक जाएं, उसके बाद कुछ खाएं पिएं। इस तरह से आप इसको हर तीसरे दिन, रोज़ नहीं करना है, हर तीसरे दिन आप इसको दांतों की और मसूड़ों की इस तरह से मालिश करते रहें। दोस्तों, कुछ ही दिन में आपकी जो दांतों की बीमारी है, पायरिया है, दांतों से खून निकलना है, दांतों का फूलना है, मसूड़ों का फूलना, सूजन, ये सब बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा धीरे धीरे। और एक हफ्ते के इस इस्तेमाल से आपके ये सारी बीमारियां जड़ से ख़त्म हो जाएंगी। दोस्तों, यदि आपके दांत काले, बिल्कुल काले पीले, काले और पीले पड़ गए हैं, उनका रंग नहीं छूट रहा है, तो उसको, उसके लिए आप थोड़ा सा बेकिंग सोडा, खाने का सोडा ले सकते हैं, उसको ऐसे ही हाथ पर रखें थोड़ा और उसमें हल्का सा पानी मिलाएं और उसका थोड़ा सा पेस्ट सा बना के ऐसे ही हाथ के ऊपर और उसको हल्के हाथ से मालिश करें। उससे आपका जो पीलापन है और जो काले पड़ गए हैं दांत, वो कालापन वो भी धीरे धीरे ख़त्म हो जाएगा और आपके दांत बनेंगे बिल्कुल मोती की तरह चमकदार और एकदम वाइट। दांतों की समस्त बीमारियों के लिए ये तेज पत्ते का पाउडर ही काफ़ी है। दांतों में चमक लाने के लिए आप बेकिंग सो, बेकिंग सोडा यानी खाने का सोडा आप यूज कर सकते हैं। बहुत ही ये दोनों दवाएं बहुत हैं, बहुत अच्छी हैं। बेकिंग सोडा भी आप एक दिन छोड़कर एक दिन कर सकते हैं। रोज भी इस्तेमाल ना कर पाएँ तो एक दिन छोड़कर एक दिन करते रहें, लेकिन आपको ब्रश या कोई भी पेस्ट जो आप करते हैं उसको आप सुबह और शाम हर रोज़ करें। सुबह जब आप उठें फ्रेश होने के लिए तब कर लें और रात में खाना खाने के बाद सोते समय जरूर करिया, जरूर किया करें ताकि रात भर आपके दांत साफ और सुथरे बने रहें। इस तरह से आप अपने दांतों की देखभाल रखेंगे तो आपके दांत कभी भी काले या पीले नहीं पड़ेंगे, हमेशा मोती की तरह चमकते रहेंगे। दोस्तों, आज के लिए सिर्फ इतना ही। हमें उम्मीद है कि हमारा यह नुस्खा आपको ज़रूर पसंद आया होगा। हम जल्दी फिर लौटेंगे कुछ नए मर्ज और उनके आसान से उपायों के साथ। तब तक आप हंसते रहें, मुस्कुराते रहें और अपना ख्याल रखें।